देखेल रहा है टिन्नू टिन्नू इसको टिन्नू आवाज देने के बाद बहुत हस्ती है और है अपना है बड़ा पपू जिसका नाम है शुरुती का रुक रुक जरा पपू रुक जा यह देखिए कल अपने घर में गनपदी जी का आगमन हुआ है हाई फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग वेलकम टू माई न्यू लॉग मेहू स्रिकान सब्ते आप सभी लोग कैसे हो आशा करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे टेंशन मतलो अच्छे से रहो मजह में रहो सोस्त रहो वाट्सप पे मुझे बहुत सारे मैसेज आ रहे थे क हिंदी में ब्लोग बनाओ हिंदी में ब्लोग बनाओ तो आज का ब्लोग इसी कारण हम आज का ब्लोग हिंदी में बना रहे सबसे पहले में शुरुवात में मैं अपना स्मॉल एक इंट्रोडक्शन आपको देता हूँ पहले लोगडाउन से पहले 2020 में हम ठाना में रहते थ थाना में गोडबंदर रोड मनोरमा नगर इस एरिया में रहते थे तो लोगडाउन के बाद थोड़ा सिटी का महाल बहुत ही ज्यादा स्टीक हो गया था और शुरुवात में कुछ दिनों के बाद फिर लोगडाउन बढ़ा दिया तो सिटी में ज्यादा स्टीक हो गया था क तो मेरी चोटी बेटी भी थी तो एरिया में गुमने के लिए भी बहुत स्ट्रीक हो गया था तो उसी कारण हमने सोचा कि हम गाउ में जाएंगे तो थोड़ा मोहल ठीक रहेगा और खेतों में जा सकते इसी कारण हम लॉगडाउन में गाउ में आ गए तो गाउ में आने के ब थीक लागा तो उसी लौगडाउन में आने के बाद हमको कॉरोंटाइन गेरा भी किया था तो उसका कुछ ज्यादा असर तो हमको नहीं पढ़ा क्यूंकि सामान होगेरा हमारा था तो हम सुबह उड़ते थे खेतों में जाते थे थोड़ा बहुत काम करते थे तो उसी दवरान हम कुछ खेतों का काम होने के बाद हमारे पास बहुत सारा समय रहता था कुछ भी काम नहीं था तो उसी दवरान हमने यहां पे सब्जी का एक ठेला लगाना चालू किया हमारा रोड पे ही जगा है तो उसी जगह पे हमने सब्जी का ठेला चालू कर दिया तो उसके बाद दूद इस इन कुछ जरूरत चीजों के लिए छुड़ दी गई थी तो उसी में सब्जी भी थी तो सब्जी हमने पेचना चालू कर दिया तो उसके बाद हमको हमको भी थोड़ा ठीक लगा तो इसी कारण इसी दवरान फिर लॉगडाउन जैसे ही कुछ समय के बाद लॉगड था तो होपीस का भाड़ा भी बढ़ गया था डिपोजित का पैसा मेरा पूरा खतम हो चुका था उसी दवरान हम जुलई या ऑगस्ट मन्त में हम ठाना में जाके हो होपीस खाली करके आए तो हो पूरा सामान हम यहां पे लेके आए तो उसी दवरान हम सब्जी का ठेला भ जोहेंबर माइने में 2020 में हमने यहाँ पर किराने की दुकान कोली उसी में हम दूड डेरी फरसाना एसा मट्रेल हमने रखना चालू कर दिया तो अभी 2020 से हम गाउ में ही है सिटी से हमारा कोई भी कॉंटेक नहीं है सिटी में हम जाते है हमारा रूम होगे रहे ठाना में तो अच्छे से यहाँ पर सबकुछ हमारा ठीक से है कुछ यहाँ पर मतलब ज्यादा प्रॉब्लम और दिक्कत वाला कोई भी काम नहीं है यहाँ पर ठीक से हो जाता है सो फ्रेंट यह अपना हुआ स्मॉल इंट्रोडक्शन तो आगे हम कंटिन्यू करते हैं और फ्रेंट्स गाव में रहने का एक बहुत बड़ा एक रीजन है जो मेरे पिता जी का है मेरे पिता जी को गए तीन साल से डाइबिटीस था तो वहाँ पर हमको कम से कम दो महने के ब शुगर बढ़ा रहता था कभी कम हुआ रहता था तो मैक्सिम्म टाइम तो ज़्यादा ही रहता था फिर वह टैबलेट्स चेंज करनी पड़ती थी और हर चार महने के बाद हमको आखों की जाज करनी पड़ती थी हो सारा एसा एक सेथ के हिसाब से भी एक बहुत सारा चलाते थे ठाना सिटी में तो हो एक बड़ा रिजन था तो यहां पर लॉगडाउन में गाव में रहने के बाद पिता जी को डाइबेटिस का कोई भी कोई भी परिशानी नहीं है उनको एक सिर्फ एक उस समय जो टैबलेट दी हुई है वही उन्होंने कंटिन्यू रखी है उनको कोई भी दिक्कत नहीं होती है यहां पर थोड़ा खेती में हो काम भी करते है और सुबह मतलब जो चलने के लिए जाते थे वो चलने के अलावा थोड़ा खेतों में ही काम कर लेते तो उनका सेहत भी अच्छा है कुछ यहां पर रहने से रहने के बाद यहां पर उनको हो कोई भी दिखकत नहीं है डाइब इसके रिलेटेव उनका एक शेहत भी अच्छा हुआ है वहाँ पे तो एक बड़ी बात हे डाइबिटीटिस का बहुत सारा है ऐसा खाने पिने पर बहुत सारा कंट्रोल आ पहुत सारा नियम जो डाइबिडिस पेशन को फॉलो करना पड़ता है तो वह सारा दिकत यहां पे गाव में रहने से बहुत सारा दिकत हमारा खतम हो चुका है और अभी पिता जी की मेरी सेहत भी अच्छी है और खेतों में हमसे ज्यादा मेरे से ज्यादा हो खेतों में अच्छे तरीके से काम करते सुबह से दोपेर में अभी हमारा थोड़ा खेतों में काम चल रहा है एक दस बारा दिनों से तो हो अच्छे से हो काम कर अब और में रहने का तो उसी कारण हम डाव में रहने का एक प्लान बना लिया और सब चीजे अच्छे से यहाँ पर हमारी हो गई तो हमको यहाँ पर रहने से कुछ ऐसा ढिकत आई नहीं तो इसी कारण हमने यहाँ पर यहाँ से फिर से सीटी में जाने का हमें इसा कोई भी प्लैन बनाया नहीं है लेकिन हमारा सीटी में अच्छे से रूम होगे रहा है वहाँ पर हम कभी भी जा सकते लेकिन वहाँ पर जाने का अभी फिलाल तो हमारा वैसा कोई भी प्लैन नहीं है तो अच्छे से य गारगेवाडी विलेज में तो यहां पे फल्टन सातार रोड पे ही अपनी जगह है गारगेवाडी विलेज में तो यही पे अपनी दुकान है तो यह अभी दुकान में आपको दिखा देता यह देखो फल्टन सातार रोड है तोनों तरप अपनी ही रोड के इस तरप और रोड के उस तरप अपनी ही जगह है यह मंगलनाथ ट्रेडर्स के नाम से हमारा जो कुल डईवत है मंगलनाथ तो उसी के नाम से हमने है दुकान डाली है और मेरा जो ठाना का जो आफिस का काम था वो भी मंगलनाथ कंसल्टंसी के के नाम से था को यह अपनी दुख्यूल 2020 में हमने चालू कि है एक्टॉमबर नुभेंबर महाटे में हमने चालू की थी तो अभी मैरे पापता है तो उस्ट streetus सब्सक्राबटImp और हैं यह अपनी दुख्यूल발 में भी में आपको दिखाना चाहता हूं कि यहां पर हम खाक पर सब्जी लागाते हैं यह अपनी किरानी की दुकान है तो दुकान को ही अपने इसको पुरा किरानी की दुकान अगेरा बना दिये इसमें सब खारी खारे टोस बटर किराने की ही मट्रेल कुछ रहती है किराने का ही मट्रेल हम रखते हैं शुरॉत में हमने किरान इसे नहीं चालू किया था डेरी फरसाना बेकरी आइटम रखते थी उसके बाद कुछ दिनों के बाद फिर हमने किराना का ही मट्रें रखना चालू कर दिया तो एसे ही थोड़ा-थोड़ा करके हमने दुकान बढ़ा दी है और बाजु में ही मेरे वाइफ को आरती को य हमने यहाँ पर कि ब्यूटी पारलर का चालू कर दिया यह 2021 में जनुवरी में चानु किया था नॉवल्टी का भी सावंन रहता है और ब्यूटी पालर का भी कि लेडिस का जो कुछ कुछ दिल करो में हो यहाँ पे किया जाता है है रूप्रेंड हेँ हो पना स्मौर इंट्र और जो डेली रूटिंग का जो धन्दे के रिलेटर जो रहता है अपना काम पैसे के लिए और कंसल्टंसी का भी मेरा काम ओनलाइन ही चालू यहां से कम्प्यूटर से मेरा होता है मोबाइट से कुछ काम होता है तो यहीं कि मैं काम चालू है तो फ्रेंड अभी अपना दुकान का इंट्रोडक्शन हुआ है तो कली ही हमारे यहापे गनपती जी का आगमन हुआ है तो मैं आपको दिखा रहा हूँ तो रूख रूख जड़ा पपू रूख जा जे दिखिए कल अपना अपने घर में गनपती जी का आगमन हुआ है मिद्धि रहे में अपना है पपू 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 पंद्धि हे हमारा पपू है इसका नाम है शृती हाँ हिंदी हिंदी में बात करने का आज का ब्लॉग हिंदी में और अपना उसके छोटा एक पपू है जिसको हम प्यार से टिन्नू बोलते हैं इसका नाम है अनुसरी अनुसरी नाम है इसका उसे खेल रहा है टिन्नू इसको टिन्नू आवाज देने के बाद बहुत हस्ती है और है अपना है बड़ा पपू जिसका नाम है शुरुती क्या बोल रहे है बड़ा पपू इसको हम ऐसे व्लॉग में पपू पपू करके बोलते हैं पापा नी इसका नाम हम रखाय पपू तो यह अपना हो गए घर का और मेरी माँ है यह मेरी माँ हिंदी में बात करनेगा यह यह अपना थोड़ा खेती का काम चल रहा है कि पपू अहीं पे जा रहा है अभी उस तरब अपना नारेल का पेड़ लगाया हुआ है चार नारेल के पेड़ लगा है लिम्बू का भी पेड़ है वापे यहां पे थोड़ा खेती का काम चल रहा है तो अभी हम जाते हैं दुकान में टिन्नो टिन्नो टन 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 उसको टिन्नो बोलने के बाद बहुत अच्छे से हस्ती है हो तो अभी हम आ गए है दुकान में ब्यूटी पारलर के दुकान में से अपनी घर की इंट्री है अभी है आ गए हम गए तीन दिन से यहां पर थोड़ा बारिश हो रहा है आज भी थोड़ा अभी बारिश हुआ है तो अभी थोड़ा बारिश बंद हुआ है लेकिन गए तीन दि हुआ जोर से बारी सुछी तो तो कल के ब्लॉग में हमने दिकाए है उस बारे में हम ने वीडियो शेर किया इकल ब्लॉग के बारे में कि अभी शाम के सवाचे बजह है और स्याम को स्चुटिंग निकालने का थोड़ा दिक्कत होता है कि शुटिंग में थोड़ा बलर्ग हो जाता है, मतलब डॉट डॉट आता है, तो शाम को कोई भी वीडियो निकाल में नहीं पाता हो, तो आज का ब्लोग हम यही पे एंड कर रहे हैं, आज का ब्लोग आपको पसंद आया होगा, तो लाइक शेर कर देना, और चैनल पे नए हो, तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और हमारे नए वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकोन प्रेस कर देना, सो फ्रेंड, बाई फ्रेंड्स, कर देना कर दो इंडALLY प्रेंड, बाइको के देना, तेना ह। सो यहितkin आपको होगा ठाम। कर दो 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 कर दो